हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Shivani art classes की आज के इस क्लास में। आज यहाँ पर हम 25 के करीब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे, रिवीजन करेंगे फटाफट। तो अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करेंगे, जिससे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। Youth competition पूरी प्लेलिस्ट चैनल पे है, वो भी आप वहां से देख सकते हैं। इसके अलावा और भी इंपॉर्टेंट वीडियो जरूर देखते रहिएगा। तैयारी करते रहना है, रुकना नहीं है, एग्जाम चाहे जब हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। आप अच्छा लगे वीडियो तो लाइक करेंगे, लेकिन शेयर जरूर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं। आप भी अपना देखिएगा 25 में कितने क्वेश्चन राइट हुए और कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। कला जगत में अवनी बाबू के नाम से प्रसिद्ध थे, तो ऑप्शन देख लीजिए, आप लोग आंसर करिएगा। सीधे यहाँ पे राइट आंसर हम बताते हुए चलेंगे। कला जगत में अवनी बाबू के नाम से प्रसिद्ध थे, तो कौन प्रसिद्ध थे? राइट आंसर होगा ऑप्शन क, अवनींद्रनाथ टैगोर। ठीक है, राइट आंसर होगा अवनींद्रनाथ टैगोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फटाफट। दूसरा क्वेश्चन है, हालदार की मधुरता का महान स्मारक कौन सा चित्र है? ऑप्शन देखिए और आंसर करते रहिए। हालदार की मधुरता का महान स्मारक कौन सा चित्र है? थोड़ा टाइम आपको दिया जाएगा। हालदार की मधुरता का महान स्मारक कौन सा चित्र है? राइट आंसर होगा ऑप्शन डी वाला, द फ्लेम ऑफ म्यूजिक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। डीपी राय चौधरी हैं, डीपी राय चौधरी हैं तो क्या हैं? चित्रकार, मूर्तिकार, गीतकार, इतिहासकार। डीपी राय चौधरी क्या थे? राइट आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन ख, मूर्तिकार। डीपी राय चौधरी स्पेशली मूर्तिकार के रूप में फेमस रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। कौन से प्रसिद्ध कलाकार थे जो अपने उपनाम मास्टर मोशाय के नाम से प्रसिद्ध थे? कौन से प्रसिद्ध कलाकार थे जो अपने उपनाम मास्टर मोशाय के नाम से प्रसिद्ध थे? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन घ, नंदलाल बोस। नंदलाल बोस को मास्टर मोशाय के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, अवनी बाबू ने जिस छोटे से स्कूल की स्थापना की वह किस नाम से विख्यात हुआ? अवनी बाबू ने जिस छोटे से स्कूल की स्थापना की थी वह किस नाम से विख्यात हुआ था? राइट आंसर हो जाएगा बंगाल स्कूल। और भी वीडियो देखने के लिए आप चैनल पे विजिट कर सकते हैं, साथ ही वीडियो में भी आई बटन दिया जाता है, वहां से आप इंपॉर्टेंट वीडियो देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अवनींद्रनाथ ठाकुर का पूर्णतः भारतीय शैली में बना प्रथम चित्र कौन सा है? अवनींद्रनाथ ठाकुर का पूर्णतः भारतीय शैली में बना प्रथम चित्र कौन सा है? राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? तो देखेंगे यहाँ पर घ हो जाएगा। राइट आंसर होगा ऑप्शन डी वाला ही, शुक्ला भिसारे। ठीक है, अपना आंसर आप लोग मिलाते हुए चलेंगे और कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है किसके कितने राइट होते हैं। अवनींद्रनाथ ठाकुर का पूर्णतः भारतीय शैली में बना प्रथम चित्र जो था शुक्लाभिसारे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, अवनींद्रनाथ टैगोर ने कुल कितने चित्र बनाए? अवनींद्रनाथ टैगोर ने कुल कितने चित्र बनाए? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ख चार सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है डीपी राय चौधरी की कृति श्रम की विजय, इनके विषय में डिटेल बताया है, कलाकारों की प्लेलिस्ट भी आप जरूर देख लीजिएगा। डीपी राय चौधरी की कृति श्रम की विजय कहाँ पर संरक्षित है? आंसर करेंगे फटाफट। राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा तो देखेंगे, राइट आंसर होगा ऑप्शन ग वाला, राष्ट्रीय आधुनिक संग्रहालय नई दिल्ली। राष्ट्रीय आधुनिक संग्रहालय नई दिल्ली में श्रम की विजय नामक कृति जो है ये संरक्षित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, भारतीय चित्रकला के नवीन जागृति के पिता कहे जाते हैं। भारतीय चित्रकला के नवीन जागृति के पिता कहे जाते हैं, कौन कहे जाते हैं? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ख, A N Tagore. Next question, question number ten देखेंगे, संथाल स्त्रियों को किस कलाकार ने प्रमुख रूप से चित्रित किया है? संथाल स्त्रियों को किस कलाकार ने प्रमुख रूप से चित्रित किया है? क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन का नंदलाल बोस। नेक्स्ट क्वेश्चन, बंगाल शैली के चित्रकारों ने किस तकनीक का प्रयोग किया? बंगाल शैली के चित्रकारों ने किस तकनीक का प्रयोग किया? इलेवन का राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन ग वॉश टेक्निक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन है, देवलालीकर से हुसैन ने कहाँ पेंटिंग की शिक्षा ग्रहण की? ये आपका टेस्ट के रूप में भी है, इसलिए यहाँ पर हम डिटेल कुछ भी नहीं बता रहे हैं। तो क्वेश्चन देखेंगे, देवलालीकर ने सॉरी देवलालीकर से हुसैन ने कहाँ पेंटिंग की शिक्षा ग्रहण की? क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ग इंदौर। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है, वह कौन से कलाकार हैं जो भैंसों के कलाकार के नाम से प्रसिद्ध हैं? इस तरह से आप सभी कलाकारों के विषय में जरूर पढ़ लीजिएगा, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो वह कौन से कलाकार हैं जो भैंसों के कलाकार के नाम से प्रसिद्ध हैं? राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका ऑप्शन ख परमानंद चोयल, और इनके विषय में चैनल पे बताया गया है। आधुनिक एवं समकालीन कलाकारों की प्लेलिस्ट यहाँ पर आई, आई बटन में दी जाएगी, तो वहाँ से आप सभी कलाकारों के विषय में देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है आपका, विचित्रा क्लब की स्थापना जोरासांको में कब हुई? विचित्रा क्लब की स्थापना जोरासांको में कब हुई? तो आंसर करेंगे, राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ख उन्नीस सौ पंद्रह में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
क्वेश्चन नंबर 15 देखेंगे, निम्न में से कौन ए एन टैगोर का शिष्य था? निम्न में से कौन ए एन टैगोर का शिष्य था? राइट आंसर होगा ऑप्शन का D P Roy Chowdhury. Next question, question number 16 है, जापानी वॉश चित्रों से कौन प्रभावित कलाकार है? जापानी वॉश चित्रों से कौन प्रभावित कलाकार है? सभी क्वेश्चन को तैयार करना है, एक भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है। क्वेश्चन नंबर 16 का राइट आंसर होगा ऑप्शन ख अवनींद्रनाथ टैगोर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, रामकिंकर बैज का सबसे प्रसिद्ध कार्य कौन सा है? रामकिंकर बैज का सबसे प्रसिद्ध कार्य कौन सा है? राइट आंसर होगा ऑप्शन ख संथाल परिवार। इन सभी कलाकारों के विषय में डिटेल में चैनल पे बताया गया है, तो अगर आपने अभी तक नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 18 है, शैलोज मुखर्जी की कला किस प्रकार की है? शैलोज मुखर्जी की कला किस प्रकार की है? शैलोज मुखर्जी की जो कला है ये किस प्रकार की है? राइट आंसर होगा ऑप्शन सी वाला रंगवादी। Next question, question number 19, निम्न में से कौन मूर्तिकार हैं? निम्न में से कौन मूर्तिकार हैं? तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन का D P Roy Chowdhury. Next question, question number 20 है, भारत माता किसकी प्रसिद्ध पेंटिंग है? भारत माता किसकी प्रसिद्ध पेंटिंग है? राइट आंसर होगा ऑप्शन का A N Tagore. Next question, Bharat Mata और भी कलाकारों ने बनाया है, अगर आपको मालूम है तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि अवनींद्रनाथ टैगोर के अलावा भारत माता किसने बनाया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है क्षितींद्रनाथ मजुमदार कौन सी कला विधा से जुड़े हैं? क्वेश्चन 21 देखेंगे, क्षितींद्रनाथ मजुमदार कौन सी कला विधा से जुड़े हैं? तो 21 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी वॉश चित्रकला। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है 22, Mayo college of arts and crafts Lahore 1875 ईस्वी के प्रथम आचार्य कौन थे? Mayo college of arts and crafts Lahore 1875 ईस्वी के प्रथम आचार्य कौन थे? 22 का राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन का John Lockwood Kipling. Right answer हो जाएगा ऑप्शन क, जिन्होंने क दिया होगा सभी का आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन है 23, जख्म नामक शीर्षक कृति के रचनाकार कौन है? जख्म नामक शीर्षक कृति के रचनाकार कौन है? राइट आंसर होगा ऑप्शन सी सोमनाथ होर। सोमनाथ होर ने बनाया है जख्म। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बंगाल शैली के जनक कौन है? बंगाल शैली के जनक कौन है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ख A N Tagore, Abanindranath Tagore. Next question देखेंगे, Question number 25, wash painting का आरंभ किस महाविद्यालय से हुआ? वॉश पेंटिंग का आरंभ किस महाविद्यालय से हुआ? 25 का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी कोलकाता। ठीक है, तो ये थे आज के 25 क्वेश्चन। इसके आगे के प्रश्न हम नेक्स्ट पार्ट में देखेंगे। आज का वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करेंगे, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करेंगे और घंटी के बटन को जरूर क्लिक करेंगे। इसी तरह से आपको, अ, चैनल पे तैयारी कराई जा रही है, तो अगर आप TGT PGT art की तैयारी कर रहे हैं तो भी आप चैनल से जुड़ जाएंगे। इसके अलावा आप किसी भी आर्ट एग्जाम जैसे केवीएस आर्ट एजुकेशन की तैयारी या फिर DSSSB किसी भी आर्ट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो Shivani art classes को सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग, कीप वॉचिंग।